हे गाईज मेरा नमे पराकपाल और आप सब लोगा स्वागते मेरे इस नए वीडियो में आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि आप किस तरीके से AutoCAD का सौफट्वेर तीन साल के लिए Autodex इस वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हो ठीक है? फ्री में तो सबसे पहले आपको क्या करना है? मैंने एक लिंक दिए, step number one करके create an account मेरे description box में वहाँ पर जाके एक account बना लीजे आप Autodex के website के उपर बस यहाँ पर नाम डालना है, email address डालना है फिर से double email address डालना है और एक password डाल दीजे यहाँ पर click करके account को एक account बना लीजे उसके बाद आपको पूछा जाएगा कि आप कौन से college में हो, तो एक college का नाम डाल दीजे और आपका graduation year डाल दीजे और confirm कर दीजे step number two, आपको दूसरी नम की, जो step number two में जो link दीए उसके उपर click करना है वो click करने के आपको एक webpage मिल जाएगा यह, ठीक है वहाँ पर आपको download free trial के उपर click करना है जैसे आप वहाँ पर click करते हो, आपको यह सारे software मिल जाएंगे related AutoCAD, ठीक है तो पहला option आपको select करना है और next के उपर click दबा देना है उसके आप फिर से आपको next के उपर click दबा देना है फिर यहाँ पर पूछा जाता है कि I'll be using software as तो यहाँ पर आपको select करना है as a student or teacher ठीक है, तो यह देखो आपको यहाँ पर बोला आता है कि get AutoDex software for 3 years ठीक है, तो आपको 3 साल के लिए एक key मिलेगी, एक license की key मिलेगी जो कि free में रहेगी, आप free में उसको use कर सकते हो 3 साल तक ठीक है, फिर go to education community करना है तो जैसे आप go to education community करते हो, तो आपके पास एक किस तरीकिसा page open होगा ठीक है, देखो, जैसे यह मेरा पास एक page open हो गया उसके बाद आपको क्या करना है, download now के उपर click करना है जैसे आप download now के उपर click करोगे, यहाँ पर देखो version पूछता है कुन सा version आपको चाहिए, 2016 चाहिए, 17 चाहिए, 18 चाहिए, 19 चाहिए तो मैंने 19 सिलेक कर दिया, फिर आपको operator system कुन सी आपके पास, 64 bit या 32 bit है अगर आपके पास 64 bit है, normally 62 bit होती है सबके पास, तो 64 bit को सिलेक कीजिए फिर कुन सी language चाहिए, तो आपको language सिलेक करना है, English, तो English सिलेक कीजिए तो देखो, यहाँ पर आपको एक product की मिल जाती है, यह आपको serial की लिखके रखना है और एक product की लिखके रखना है, file का size 5.33 GB है, तो अच्छा net आपके बास चाहिए, ठीक है और आप इस software को 2 computer के उपर आप इसको install कर सकते हैं, ठीक है और यहाँ पर install now के उपर जो आपको यहाँ पर click करना है, यहाँ पर दिख रहे हैं आपको install now ठीक है, इसके उपर click कर देना है, ठीक है, और बस यहाँ पर I accept कर कीजिए install के उपर click कर दीजिए ठीक है बस और उसके बाद आपका जो software है install रोना चालू हो जाए देखो आ गया ठीक है तो run पे उपर जब का आप click करेंगे तो देखो यह पूरा download हो जाएगा run ठीक है मतलब यह simple तरीका है जिससे आपको कोई problem नहीं होगा license का आपको free में license मिलेगा आप use कर पाओगे ठीक है फिर उसके बाद जैसे यह हो जाता है wait minute मेरा netthos slow है ठीक है उसके automatically पूरा system पूरा process स्टार्ट हो जाएगा downloading का आपको किदर जाना नहीं है सीव आपको serial की और आपको product की दोनों लिखके रखना है ठीक है देखो start हो गया ठीक है यह पूरा खतम हो जाएगा downloading start हो गया मेरा ठीक है जैसे downloading 100% हो जाता है एक उसका setup मिलेगा उसको install कर लिजेगा ठीक है तो इस तरीके से आप अपने computer में free में AutoCAD का software install कर सकते हो ठीक है किसी से crack वेगर लेने के ज़रूत नहीं है AutoCAD ने आपको free में 3 साल के लिए product देता है तो आप इस तरीके से उसको install कीजिए और खुश रिजिए ठीक है have a nice day guys